बिहार के बिहार के सबसे सिख्षित जिलों के बारे में बिहार में सबसे सिख्षित जिलों में दस्वे नंबर पर आता है सारण जिला 2011 के जनगन्ना के अनुसार सारण जिला की अबादी 49,51862 है इस जिले का छेतरपल 2641 वर किलो मीटर है 2011 के जनगन्ना के अनुसार इस जिले की साक्छर्टा दर्थ 68,57% है इसकरी में नोए स्थान पर आता है अर्वल जिला, 2011 के जनगन्ना के अनुसार इस जिले की अबादी 7,843 है और साक्षर्ता दर 79.54 प्रतिशत है, आठवे नमबर पर आता है बकसर जिला, 2011 के जनगन्ना के अनुसार बकसर जिला की साक्षर्ता दर 70.14 प्रतिशत है, पटना जिला की छेत्रफल 3,202 वर किलोमेटर है 2011 के जनगन्य का नुसार पटना जिला की आबादी 59,395 है छड़े अस्थान पर कैमूर जिला आता है 2011 के जनगन्य का नुसार कैमूर जिला की आबादी 16,262,84 है और इस जिले की साक्षर्ता अदर 71,01 प्रतिसत है कैमूर जिला की छेत्रफल की बाद करें तो 3,362 वर किलोमेटर है पांचोय स्थान पर सिवान जिला आता है 2011 के जनगन्य का नुसार इस जिले की साक्षर्ता अदर 71,59 प्रतिसत है और इस जिले की आबादी 33,364,64 है सिवान जिला का छेत्रफल की बाद करें तो इस जिले का छेत्रफल 2,219 वर किलोमेटर है इस करी में चोथे स्थान पर आता है औरंगाबाद जिला औरंगाबाद जिले की छेत्रफल 3,305 वर किलोमेटर है 2011 के जनगंना गनुसार इस जिले की साक्षर्टा दर्थ 72.77 प्रतिसत है तथा औरंगावाल जिला की कुल आबादी 25.474 लाग है तीसरे अस्थान पर आता है भोजपूर जिला, भोजपूर जिले की छेतरपल 2395 वर्ड किलोमेटर है 2011 के जनगन्ना का अनुसार भोजपूर जिला की साक्छर्टा आदर 72.79 परतिशत है सबसे सिक्षित जिलो की सिरेणी में दूसरी अस्थान पर मुंगेड जिला आता है मुंगेड जिला की छेत्रफल 14.19.7 वर किलो मle legitimately है जो 2011 के जनगन्ना कानुसार मुंगेड जिले की साक्षरता दर 73.3 प्रतिशत है बिहार का सबसे सि खषित जिला रोहताश जिला है 2011 के जन गन्ना के अंसार रोताह जिला का साक्षर्ता दर 75.6 प्रतिशत है और यहां की आबादी 29.6 लाग है रोताह जिला पटना डिविजन के अंतरगत आता है और बिहार के सबसे सिक्षित जिलो की स्रेनी में सबसे पहले नंबर पर आता है तो हम उम्मेद करते हैं कि हमारे दोरा दी गए यह जानकारी आपके काम आएगी अगर इस स्रेनी में आपका जिला भी आता है तो हमें कमेंट बॉक्स में बताएं और अगर आपको लगता है कि इस स्रेनी में आपके जिले का नाम छूट गया है तो आप हमें ओगत करा सकते है तो आज के लिए बस इतना ही बिहार की हर छोटी बड़ी खबरों सरूबरू रहने के लिए देखते रही है बिहारी नूज धन्नवाद